शिवरात्रि। शिवरात्रि एक बहुत ही सुंदर उत्सव है और शिवरात्रि की कथा, शिवरात्रि के एक ऐसा उत्सव है जिसमें भाग लेके व्यक्ति अपने जीवन के सभी जो पाप हैं उनको नष्ट करता है और पवित्रता को प्राप्त करता है। इसलिए शिवरात्रि की कथाएँ भी सुननी चाहिए। और एक्चुअली भगवान शिव की जो ये कथाएँ हैं, जितना हम श्रवण कर रहे हैं, हमारा जो हृदय है और पवित्र आप अनुभव कर रहे होंगे कि बहुत ही आनंद और पवित्रता का अनुभव हो रहा है। जैसे कि शिव जी का सानिध्य प्राप्त हो रहा है कि जैसे हम साक्षात शिव जी की उपस्थिति में और शिव जी का प्रेजेंस अपने जीवन में, जो कि एक महान वैष्णव है, उनका प्रेजेंस अपने जीवन में अनुभव कर रहे हैं। तो पुराणों और शास्त्रों में ये कई शास्त्रों में शिव जी की स्टोरी दी है। ऐसा एक कथा आती है भील, जो कि एक क्रूर वन निवासी थे, वन में रहने वाले, और वो अपना जीवन शिकार इत्यादि से जीते थे और शिकार करते थे और मासूम पशुओं को मारते थे। उन कोई परवाह नहीं थी, बस उनके खुद के परिवार का पोषण होना चाहिए। और केवल परिवार का पोषण करने के लिए नहीं, उनको मजा आता था दूसरों को मारने में। केवल मतलब उनको अपने आप को मेंटेन करने में लिए, उनका पैशन था दूसरों को मारना, उनको शिकार करना बहुत अच्छा लगता था। और एग्जैक्टली जब शिकार में अपने टारगेट को परफेक्ट हिट करते, ही वुड एंजॉय it. तो कभी-कभी हम सोचते हैं हम किसी अपने लाइवलीहुड के लिए कर रहे हैं, करना ही पड़ता है, मजबूरी है, लेकिन हमें मालूम भी नहीं होता कि हमारे अंदर कौन सा पैशन पनप रहा है। कोई हमें बता दे कि अरे ये उचित पैशन नहीं है। तो यहाँ पे वो पैशन था और, और उसको लगता था कि वो भगवान है। क्यों? कब किस पशु की हत्या करनी है, उसके प्राण लेने हैं, वो सोचता था ये तो मेरे हाथ में है। तो इस प्रकार से गुस्सा बहुत आता और बड़ा ही नीच स्वभाव हो गया था और इससे काफी पाप एकत्र हो गए थे। ऐसे ही एक दिन शिकार करते करते बहुत शिकार किया तो, अम, क्योंकि उसको था कि शिकार नहीं करेगा तो परिवार भूखा रहेगा और इसलिए शिकार तो करना ही है रोज। लेकिन एक दिन पूरा दिन शिकार करने के बावजूद भी उनको कोई शिकार हाथ नहीं आया। एक तरह से उनके अहंकार को चोट है कि अरे मैं तो कभी भी हारता नहीं हूं, आज क्या हो गया। और सूर्य अस्त का समय हो गया, बहुत ही फ्रस्ट्रेट हो गए, बहुत ही गुस्सा थे वो। और तभी वो एक शांत ठंडे जल वाले तालाब पे पहुँचे, बिल्कुल शांत था और वहाँ बैठ गए। थोड़ा उसको वो तालाब को देख के उनके हृदय में कुछ आशाजनक विचार आने लगे, क्योंकि जिस स्थान में रहते हैं उससे डिपेंड करता है हमारे अंदर पॉजिटिव या नेगेटिव विचार आते हैं। लेकिन उनके मन में क्या पॉजिटिव आ रहा था, ये तालाब है, यहाँ जानवर जल पीने तो आते ही होंगे, तो जल पीने आएँगे, उनको मैं जरूर पकड़ूँगा। तो बोले वन में भ्रमण करने की क्या जरूरत है, मैं अभी यहीं पे रह सकता हूँ और इस तालाब के बाजू में बैठता हूँ और वेट करता हूँ, कभी ना कभी तो आएँगे। बड़े खुश आसपास देखते रहे, तभी उनको एक बेल का वृक्ष मिला। उनको लगा इस वृक्ष पे चढ़ के बैठता हूँ। थोड़ा सा जल लिया उन्होंने अपने लिए और वृक्ष के ऊपर चढ़ के बैठ गए।
और सोच रहे थे यहाँ पे मैं सेफ रहूँगा, किसी को मालूम भी नहीं चलेगा मैं यहाँ बैठा हूँ, और जब पशु आएँगे मैं उन पे अटैक कर सकता हूँ, बस यहाँ पे छुपे रहो, पशु तो जरूर पानी पीने आएँगे। बहुत ही कंफर्टेबली बैठा था। समय बीतता गया बीतता गया। देखिए ये रात का पहला प्रहर, जो पहला, अगर रात को चार भागों में डिवाइड कर देंगे तो जो फर्स्ट वन फोर्थ था रात का, उसमें ये बैठा था। तभी उन्होंने देखा एक हिरणी वहाँ पे आई है, तालाब में आई पानी पीने के लिए, और उन्होंने सोचा अरे वाह, हिरणी को पकड़ेंगे, इससे अच्छा डिनर हमारे लिए क्या हो सकता है। तो तभी उन्होंने अपना निशाना लगाया, और जैसे ही वो निशाना लगा रहे थे, उन्होंने जिस बैग में, जिस बर्तन में पानी रखा था, जैसे आपको याद हो वो तालाब से पानी, उसमें से कुछ पानी नीचे गिर गया, और तभी उनके मूवमेंट से थोड़ा सा बेल वृक्ष के पत्ते भी उनके हाथ से नीचे गिर गए, और उनको मालूम नहीं था उस वृक्ष के नीचे एक शिवलिंग है। तो भगवान शिव ने तो उसको एक ऑफरिंग के रूप में स्वीकार कर लिया कि ये हमें इसे भोग लगा रहा हो, अभिषेक कर रहा हो। भगवान महादेव बड़े प्रसन्न हो गए, और इसकी वजह से ये थोड़ी सेवा करने से उस भक्त के जीवन के कुछ पाप नष्ट हो गए। देखिए जब हमारे जीवन में बहुत पाप किए होते हैं ना, तो अच्छे विचार आते ही नहीं है, लेकिन जैसे जैसे थोड़े थोड़े पाप कम होते हैं ना, मन में अच्छे विचार आने लगते हैं। इसलिए जो विधि विधान होते हैं ना, थोड़ा ये पूजा करो, ये उपासना, जो भी प्रामाणिकता से की जाए, उससे हमारे जब पाप नष्ट होते हैं तो धीरे धीरे अच्छे विचार पनपने लगते हैं हृदय में। तो इस प्रकार से जब वो ऐसा हो गया तो, लेकिन वो पत्तों के गिरने की वजह से जो हिरण, हिरणी था उनको मालूम चल गया, हिरणी को मालूम चल गया कि अरे यहाँ पे कोई तो है। और तभी उन्होंने देखा अरे ये तो शिकारी है यहाँ पे, वो तो शिकार निशाना बना के बैठा है। वो तो घबरा गई, उन्होंने जोर से पुकारा कि अरे अरे मत मारो हमको, मत मारो हमको, क्यों मुझे मारना चाहते हो। जो ये भील था वो जब उसने देखा ये हिरणी एक मनुष्य की आवाज में मुझसे बात कर रही है, वो भी हक्का बक्का रह गया। लेकिन उसने जवाब दिया, बोले मैं क्या करूँ, मेरा परिवार भूखा है, उसको भोजन खिलाना है, आपका शिकार करूँगा और नहीं क-, तो आपका शिकार करूँगा तभी तो मुझे भोजन मिलेगा, मेरी पत्नी को, मेरे बच्चों को, और मैं तो अपना कर्तव्य कर रहा हूँ। सी how interesting, हम लोग अपने कर्तव्य के नाम पे काफी कुछ जस्टिफाई कर देते हैं। जो हिरणी थी उसको दुखी तो बहुत हुआ, लेकिन आ, सुन के अच्छा लगा। उन्होंने बोला आ, अच्छा लगा कि आपके मैं किसी काम आ सकती हूँ, दूसरों के काम आके कुछ ना कुछ पुण्य कमाया जा सकता है। ऐसा पुण्य तो सौ वर्षों में भी नहीं कमाया जा सकता जो इस प्रकार से किसी की सहायता, अगर मेरे मृत्यु से आपके परिवार को आनंद मिलता है तो मैं तैयार हूँ। शिकारी शौक हो गया, अरे क्या जवाब है। हिरणी ने बोला एक रिक्वेस्ट है, मुझे थोड़ा सा पानी पीने दो और उसके बाद एक बार घर जाऊँगी और घर जाके अपने परिवार को गुड बाय बोल के आऊँगी। मेरा एक पति है, दो बच्चे हैं, एक बहन है, वो मेरे लिए वेट करते रहेंगे, नहीं तो उनको समझेगा ही नहीं क्या हुआ। मैं पक्की बात प्रॉमिस करती हूँ आऊँगी।
तो शिकारी ने सोचा रही है तो चालाकी से भागने का प्रयास कर रही है। वो हंसने लगा, बोले, ऐसे थोड़ी ना होता, छोड़ दूँगा तुमको। तुमको क्या लगता है, मैं कोई मूर्ख हूँ क्या? तुम क्यों वापिस आओगी? तुम्हारे प्राण संकट में है। हिरण्य ने बोला, अरे नहीं नहीं नहीं, मैं झूठ नहीं बोल रही। यहाँ पर्वत, यहाँ माउंटेन्स जो भी हैं, नदियाँ हैं, सब के सबको साक्षी मान के मैं सत्य बोल रही हूँ। सब कुछ सत्य पे ही निर्धारित है। लेकिन शिकारी छोड़ने वाला नहीं था, उसको तो भोजन चाहिए था। हिरण्य ने फिर से बोला, ट्राई किया, होप अगेंस्ट होप। बोले, अगर मैं वापस नहीं आई तो मेरे ऊपर वो पाप लग जाए जो अगर कोई व्यक्ति जीवन में कभी भी भगवान विष्णु या शिव की उपासना नहीं करता, उसके ऊपर जो पाप लगता है वो पाप मुझे लग जाए, या ऐसा कुछ पाप लग जाए जो दूसरों को हानि पहुँचा के आता है, या ऐसा कुछ पाप लग जाए जो कृतज्ञता का नियम तोड़ने से आता है, मतलब अनग्रेटफुल व्यक्ति जिसके अंदर कृतज्ञता नहीं है उसको आता है, ऐसा कुछ पाप लग जाए। इतना सब गिड़गिड़ाने लगी, इतना बोलने लगी। जो शिकारी था वैसे थोड़ा पुण्य तो कमा चुका था वो, बेलपत्र सेवा करके उसके मन में करुणा आ गई, उसने जाने दिया, वो भागती हुई गई। आनंद भी था, दुख भी था। आनंद था कि चलो कुछ समय के लिए राहत तो मिल गई। रात का पहला जो पोर्शन था, पहली चौथाई रात वो खत्म हो गई, लेकिन शिकारी को तो नींद नहीं आई, वो तो भूखा था सुबह से। अभी वो हिरनी वापस नहीं आई, और उसकी जगह जब हिरनी वापस नहीं आई थी तो हिरनी की बहन वहाँ से निकल आई थी ढूँढने के लिए। वो भी नदी के किनारे आई थी और जल पीने आई थी। जब उसको देखा, शिकारी ने फिर से धनुष उठाया मारने के लिए, और उस इस समय भी थोड़ा सा जल बेल के पत्ते शिवजी पे गिर गए और उससे और थोड़ा पुण्य कमा लिया। जब उन्होंने देखा फिर से आ, ये एक हिरणी आई है, उन्होंने फिर से बोला मुझे आपकी जरूरत है। वो भी बोली हाँ बड़ी अच्छी बात, क्योंकि पूरे परिवार में ये स्वभाव था। हिरणी ने बोला हाँ हाँ मैं आपके यूज आऊँ, बहुत अच्छी बात है, आपके परिवार का कल्याण हो, this is nothing better than this. वो बोले बस, लेकिन मैं अपनी बहन को ढूँढने आई हूँ, थोड़ा मुझे घर जाने दो, मैं उनको बता देती हूँ। क्योंकि शिकारी ने बोला अरे पहले तुम्हारी बहन भी आई थी, वो भाग गई, वो तो आई नहीं। क्योंकि ये बोली मैं एक बार जाती हूँ, परिवार को बोल के आती हूँ, फिर आऊँगी, फिर आप मुझे मार सकते हो और मेरा अब मुझे अपना भोजन बना सकते हो। शिकारी बोला मैं मूर्ख हूँ क्या? बहन ने भी बहुत ज्यादा भीख मांगी, नहीं नहीं नहीं, कृपया मुझे एक बार जाने दो, मुझे एक बार जाने दो, और बड़ी सभ्य बातें बोली। बोले मैं सच बोलती हूँ हमेशा, मैं पाप से बहुत डरती हूँ, अगर मैं वापस नहीं आई तो मेरे ऊपर व्याभिचार का पाप लगे, मेरे ऊपर वैदिक सिद्धांतों को तोड़ने का पाप लगे, विश्वास करो मैं कोई ऐसा काम नहीं करूँगी जिससे मुझे ये पाप लगेंगे, मैं जरूर वापस आऊँगी। शिकारी ने बोला जाओ। रात का दूसरा भाग भी चला गया। शिकारी भूखा था, रात भर सोया नहीं था। तभी उसको तालाब के पास एक हिरण ढूंढता हुआ मिला, और वो हिरण वो उसका पति था, वो जो हिरणी थी उसका पति था। वो हिरण आ गया, दो बच्चे तो घर पे थे। हिरण को भी यही बोला, अरे हिरण, हिरण भी बोला कि मुझे जाने दो, एक बार उनको बोल के आने दो।
इन्होंने बोला, वो पहले भी आई थी, वो हिरणी वापिस नहीं आई अभी तक वो। तो हिरण पहुँच गया। हिरण हिरण ने भी खूब भीख मांगी। इनफैक्ट हिरण ने भी यही बोला, बोले, मेरे जैसा व्यक्ति अगर आपकी सेवा में काम आए तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन बोले, मेरे दो बच्चे हैं, एक बार उनको बोल के आ जाओ। तो ये भी चला गया वापस। अभी जैसे ही घर गए तो घर में तीनों इकट्ठा हो गए और इनके मन में कोई झूठ बोलने की बात नहीं थी। हिरण पहुँच गया, हिरणी पहुँच गई और वो आपस में बात कर रहे हैं, कौन पहले जाएगा। सबसे पहले सबसे बड़ी बहन थी, वो बोलती है, पहले मैं पकड़ी गई थी तो पहले मैं जाऊँगी और आप दोनों बच्चों को संभाल लेना। दूसरी बोलती है, नहीं, छोटी बहन मैं जाऊँगी। हिरण बोलता है, नहीं, मैं जाऊँगा, आप दोनों बच्चों को माँ की जरूरत है, आप संभाल लेना। और इस प्रकार से इनका सब, तो फाइनली तीनों पहुँच जाते हैं और तीनों पहुँचते हैं, उनके पीछे पीछे दो बच्चे सोचते हैं हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, क्योंकि बच्चों को वो बोलते हैं ना पड़ोस में छोड़ के आ जाते हैं और तीनों पहुँच जाते हैं, लेकिन बच्चे भी पीछे पीछे आ जाते हैं। और पूरे परिवार की इतनी पवित्रता देख के, इतनी ईमानदारी देख के, वो जो शिकारी था उसका हृदय पूरी तरह से पिघल जाता है। और शिकारी का हृदय पिघल जाता है, वो सोचता है कि मुझे तो इनको नहीं मारना है, क्योंकि शिकारी सोचने लगता है कि ये पशु होते हुए भी इनके जीवन में इतने हायर मॉरल प्रिंसिपल्स हैं, इतने ऊँचे सिद्धांत हैं, इतनी नैतिकता है, इतनी पवित्रता है, और मैं मनुष्य हूँ, मेरे अंदर कुछ नहीं है। ये इतना बड़ा बलिदान देते हैं, अरे बलिदान तो हमें देना चाहिए, हम मनुष्य हैं। उन्होंने छोड़ दिया, उन्होंने अपना धनुष छोड़ दिया, वो उनका शिकार नहीं कर पाए। बोले आप घर जाओ, मैं आपको नहीं मारूँगा। तो देखिए अभी तक तीन बार वो शिवजी के ऊपर जल चढ़ा चुके थे, शिवजी पे बेल पत्र चढ़ा चुके थे और साथ ही साथ दूसरे प्राणियों पे करुणा दर्शाई थी। और जैसे ही उन्होंने ये करुणा दर्शाई, शिवजी वहाँ प्रकट हो गए और शिवजी बोले कि मैं आपकी भक्ति से जो जाने अनजाने में भक्ति हुई है और जो करुणा दर्शाई है उससे मैं बहुत प्रसन्न हूँ। शिकारी जो है शिवजी के चरणों में गिर गया, बोला मैं आपका रूप देख के बहुत प्रसन्न हूँ, आपके दर्शन देख के बहुत प्रसन्न हूँ, मेरी सारी इच्छाएँ संतुष्ट हो गई। शिवजी उसकी विनम्रता देख के और भी प्रसन्न। और शिवजी उस समय बोलते हैं, आज से आपका ना, नाम जो होगा, आपका नाम गुह होगा और आपका जो कैपिटल होगा श्रृंगवेरपुर होगा। हम सब जानते हैं वहाँ पे भगवान राम गए थे और गुहराज ने सेवा किया था। निषाद राज गुह ने बोले आप गुहा होंगे, श्रृंगवेरपुर में रहेंगे और आपको बहुत समृद्धि प्राप्त होगी और राम जी आपके घर में आएँगे और आपको छोटे भाई की तरह सम्मान देंगे और उनको सेवा करके आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी। तो उनको शिवजी ने राम की सेवा में लगा दिया कि आप वहाँ रहिए, राम की सेवा का मौका मिलेगा आपको। तो उसका हृदय तो बदल ही गया जल अर्पण करके बेल पत्र, पर उसका भविष्य कितना सुंदर हो गया। और जितना भी हिरण का परिवार था उनको भी मोक्ष मिल गया, क्योंकि शिकारी की वजह से हिरण के परिवार को भी शिव जी के दर्शन हो गए और वो भगवान के दिव्य धाम चले गए। उनको एक रथ लेने के लिए आया, उनको उनका मोक्ष हुआ। और इस प्रकार से ये जो शिवरात्रि की रात को, ये जो रात्रि हुई, जिस दिन ये शिकारी ने पूरा जो उपवास किया, इस लीला का स्मरण करके शिवरात्रि को उपवास की महिमा है। और लोग ये विधि करते हैं जिससे खूब जिसको भौतिक सफलता चाहिए भौतिक सफलता प्राप्त हो, और जिसको मोक्ष चाहिए मोक्ष प्राप्त हो। तो इस प्रकार से ये बड़ी सुंदर कथा है।